हेलो एवरीवन, आज हम क्लास सिक्स के A Pact with the Sun के lesson six the Monkey and the Crocodile की समरी को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस स्टोरी में एक मंकी रहता है जो एक नदी के पास एक पेड़ होता है जो कि फ्रूट से लेडन होता है, उस पर रहता है। वो बहुत खुश रहता है क्योंकि उसके पास खाने के लिए बहुत सारे फ्रूट्स रहते हैं, पर वो दुखी इसलिए रहता है क्योंकि उसके पास कोई बात करने वाला इंसान नहीं रहता है। पर एक दिन वो क्रोकोडाइल को देखता है और खुश हो जाता है और वो आगे से उससे बात करता है, उसे फ्रूट्स भी ऑफर करता है। क्रोकोडाइल उन फ्रूट्स को एक्सेप्ट करता है क्योंकि वह अपनी खुद के लिए और अपनी वाइफ के लिए खाना सर्च करने ही आया था। ऐसे करते करते मंकी उसे ऑफ़र करता है कि मैं तुम्हें रोज़ भी प्रोवाइड करूँगा फ्रूट्स, और क्रोकोडाइल उससे रोज़ मिलने जाने लग जाता है। वो दोनों बहुत ज़्यादा गहरे दोस्त बन जाते हैं। वो लोग हर प्रकार की बातें करते हैं, आसपास के पेड़ों की, जानवरों की, विलेज की, विलेजर्स की, उन्हें जो प्रॉब्लम होती है उन सब के बारे में डिस्कस करते हैं। उन दोनों की दोस्ती क्रोकोडाइल की वाइफ को पसंद नहीं आती है। एक दिन क्रोकोडाइल को घर आने में कुछ ज़्यादा ही देर हो जाती है तो उसकी वाइफ लिटिल क्रोकोडाइल जो अभी हाल ही में हैच हुए थे उन्हें संभाल कर परेशान हो जाती है। तो वो अपनी इच्छा जाहिर करती है और क्रोकोडाइल से कहती है कि मैं तुम्हारा जो ये फ्रेंड है मंकी उसका हार्ट खाना चाहती हूँ। क्रोकोडाइल बहुत नाराज़ होता है कि तुम मैं, मैं अपने फ्रेंड के साथ ऐसा नहीं कर सकता, पर क्रोकोडाइल की वाइफ बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होती है, वो घर छोड़कर चले जाती है। फिर क्रोकोडाइल को अपनी वाइफ की बात माननी पड़ती है। फिर क्रोकोडाइल अपने फ्रेंड मंकी को खाने पर बुलाता है। जब वह उसे खाने पर बुलाता है तो जब वो लोग रास्ते में जाते हैं तो क्रोकोडाइल उसे बताता है कि मैंने तुम्हें धोखा दिया है और अब मुझे पानी के अंदर जाना पड़ेगा, मैं तुम्हें मारना चाहता हूँ क्योंकि मेरी वाइफ तुम्हारे हार्ट को खाना चाहती है और वो बिल्कुल भी नहीं मान रही है। तो ऐसा सुनकर मंकी बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाता है, पर वो बहुत ज़्यादा क्लेवर होता है बाकी मंकीज़ की तरह। फिर वह क्रोकोडाइल को कहता है कि मैं अपना हार्ट पेड़ पर छोड़ के आया हूँ, उसे लेने के लिए हमें वापस जाना होगा। क्रोकोडाइल उसकी बात को मान लेता है और वह वो लोग वापस जाते हैं हार्ट को लेने के लिए। तभी मंकी पेड़ पर जंप कर जाता है और हमेशा के लिए क्रोकोडाइल क्रोकोडाइल को बाय कह देता है। क्रोकोडाइल बहुत दुखी होता है क्योंकि उसने एक अच्छा फ्रेंड हमेशा के लिए खो दिया था। ये थी story the Monkey and the Crocodile की। I hope you like it.